दोस्तों स्वागत है आप सबका India number one fantasy cricket Guru YouTube channel पर। गाइस इंडिया और आयरलैंड के बीच में चल रही दो टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज का सेकंड टी ट्वेंटी मैच 28 जून को शाम को 9 बजे खेला जाएगा। तो यहाँ पर हम बात करेंगे इस मैच के बारे में कि जब ये दो टीम इस मैच को खेलने के लिए मैदान में उतरेंगी तो क्या आयरलैंड की टीम वापसी कर पाएगी या फिर इंडिया इस मैच को जीत करके क्लीन स्वीप कर पाएगा। और साथ ही साथ इस मैच में कितनी बारिश होने वाली है और बारिश होगी तो इस मैच में फिर से कैसे टीम बनानी है जिससे कि इस मैच में भी आप एक अच्छी टीम बना करके ढेर सारा पैसा जीत सको। आपको करना कुछ भी नहीं है, जो पैसा आप लगा रहे हो उसका दो गुना, तीन गुना, चार गुना आप पैसा कमा सकते हो। बस आपने ये वीडियो शुरू से लेके आखिर तक पूरा देख लेना है। अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया तो आपको एक एक चीज समझ में आ जाएगी कि कौन रन बनाएगा, कौन विकेट निकालेगा, किसको टीम में रखना है, किसको बाहर करना है। और उम्मीद करता हूं सभी लोग जीतने के लिए आए तो सभी लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। और गाइस यहां पर मैं आपको एक एक चीज बता दूंगा हर एक प्लेयर के बारे में, बट जो मेरी फाइनल टीम है जिसके साथ मैं खेल रहा हूं, जिसके साथ पूरी एफसीजी फैमिली खेल रही है, वो फाइनल टीम आपको साढ़े आठ बजे रात को टॉस के बाद मेरे Telegram Channel पर मिलेगी। अगर आपने Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो आप कर लो भाई, क्योंकि फैंटेसी अगर खेल रहे हो तो आपका टेलीग्राम पर होना बहुत जरूरी है। तो जिसने टेलीग्राम अभी तक ज्वाइन नहीं किया जल्दी से जाओ, डिस्क्रिप्शन में मैंने Telegram channel fantasy cricket Guru का लिंक दे रखा है, ठीक है। आप उस लिंक पे जाकर के सीधा सीधा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो। इंडिया का सबसे बड़ा फैंटेसी Telegram Channel है, आठ लाख से ज्यादा लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है। आपने क्यों नहीं किया? तो जाओ जल्दी डिस्क्रिप्शन में लिंक से जाकर ज्वाइन कर लो। आपका इस मैच की बात करें तो भाई मैच की बात करते हैं तो माई सर्कल की बात तो आती ही आती है। इंडिया आयरलैंड का मैच है और आज आखिरी मैच है। तो अगर आपको इस मैच में करोड़पति बनना है, आपको फर्स्ट रैंक पे आके एक करोड़ रुपए जीतने हैं, तो माई इलेवन सर्कल अभी के अभी डाउनलोड कर लो। क्यों? क्योंकि भाई अगर आप अभी माई इलेवन सर्कल डाउनलोड करते हो मेरे लिंक से तो आपको पंद्रह सौ का फ्री बोनस मिलेगा, पंद्रह सौ फ्री मिलेंगे। और उसके बाद आपको पहले डिपॉजिट पे ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। अगर आपने दस हजार रुपए डिपॉजिट किए तो आपको बारह सौ मतलब दो सौ फ्री मिल रहे हैं। उसके बाद खेलो, और अगर आप फर्स्ट रैंक पे आ गए तो भाई एक करोड़ तो आपको मिल ही रहे हैं। तो जिस भाई ने अभी तक माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, जल्दी जाओ यार, डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में दोनों जगह लिंक दे रखा है, आप भी फ्री हो तो जाकर के साइन अप कर लो, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं मैच के बारे में। देखो जैसे यहाँ पर मैं आपको बोल ही रहा था कि ट्वेंटी परसेंट आपको एक्स्ट्रा कैश मिल जाएगा, तो ले लो यार, फ्री में बढ़ रहा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अब गाइस मैच की बात करें तो ये मैच एक बार फिर से डबलिन में खेला जाएगा। अब डबलिन में आपने लास्ट मैच देखा ही था, वहां पर छोटा ग्राउंड था और आयरलैंड जैसी टीम 12 ओवर में स्टार्टिंग में 2-3 विकेट गिरने के बाद 108 बना रही है, तो आप सोच सकते हो कितनी बैटिंग फ्रेंडली पिच थी। बहुत अच्छी पिच है और यहां पर एक बार फिर से आपको हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा, बट प्रॉब्लम एक ही है, बारिश। इस मैच में भी आपको बारिश देखने को मिलेगी। एक बार फिर से आपको कम ओवर का मैच देखने को मिल सकता है और अगर कम ओवर का मैच होता है फिर आपने किसको लेना है, किसको ड्रॉप करना है, ये सारा गाइडेंस मैं आपको Telegram Channel पर दे दूंगा। तो डिस्क्रिप्शन में Telegram का लिंक है, जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी पिच की मैं बात करूं तो बैटिंग फ्रेंडली और यहाँ पर पेसर्स को फिर भी थोड़ी बहुत हेल्प मिल जाएगी, स्पिनर्स के लिए कुछ ज्यादा हेल्प नहीं होगी क्योंकि बारिश के बाद स्पिनर्स को टर्न मिलता नहीं है। अब गाइस बात करें यहाँ पर हम जो पिछले मैचेस खेले गए हैं, टोटल 15 में से 9 मैच चेज करने वाली टीम ने जीता, लास्ट मैच भी चेज करने वाली टीम ने जीता था। हालांकि इस मैच में इंडिया बैटिंग करेगी तो इंडिया जीतेगी, इंडिया फील्डिंग करेगी तो इंडिया जीतेगी, तो ये चेज और बैटिंग का तो डिफरेंस ही खत्म हो जाता है। एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ बासठ यहाँ पर एवरेज स्कोर रहा है, लेकिन इंडिया अगर पहले बैटिंग करेगी तो 200 प्लस जाएगा, क्योंकि इंडिया ने दो मैच यहाँ पर जो पहले बैटिंग करते हुए खेले हैं दोनों में आयरलैंड के आगे 200 प्लस बनाए भी हैं। अब यहाँ पर हम बात करें जो पिछले चार मैचेस खेले गए हैं तो लास्ट मैच आपने देखा ही होगा, आयरलैंड की टीम 108 बनाई और इंडिया ने वो मैच सिर्फ 9 ओवर में जीत लिया। ठीक है, तो ये चीज है। बाकी आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर सीधा सीधा अब दोनों ही टीम्स के बीच में जो हेड टू हेड मैचेस खेले गए हैं, चार मैच चार के चार इंडिया ने जीते हैं और चार में से तीन मैच इसी ग्राउंड पे खेले गए हैं, तीन के तीन इंडिया ने जीते हैं। तो आप सोच सकते हो कि इंडिया का रिकॉर्ड कितना अच्छा है इस ग्राउंड पर। इस मैच की अगर मैं बात करूं तो मेरे हिसाब से यार, आप सबके हिसाब से इंडिया इस मैच को एक तरफा जीतने वाला है, तो उसी के हिसाब से हमने टीम बनानी है। अब देखो वीडियो देखने के साथ साथ आपको फ्री में पचास हजार रुपए जो मैं आपको देता हूं वो वापस आ गए हैं। तो इस मैच में, इस वीडियो में मैं आपसे क्वेश्चन कर रहा हूं कि इस मैच में आपके लिए इंडिया की तरफ से ईशान किशन कितने रन बनाएंगे और उनको आउट कौन करेगा, बताओ, थोड़ा दिमाग लगाओ और जाकर के कमेंट सेक्शन में बता देना। बट अभी नहीं, पहला दूसरा क्वेश्चन सुनना, दोनों क्वेश्चन सुनने के बाद फिर आपने बताना है कि ईशान किशन इस मैच में कितने रन बनाएंगे और उनको आउट कौन करेगा। अगर आपका आंसर सही हुआ फ्री में फिफ्टी थाउजेंड मिल सकते हैं। अब आगे हम बात कर लेते हैं सीधा सीधा यहाँ पर आपके इंडिया की प्लेइंग इलेवन के बारे में। देखो लास्ट मैच में आपने एक सरप्राइज देखा होगा इंडिया की तरफ से, आपके ऋतुराज गायकवाड़ ओपनिंग करने नहीं आए थे, ईशान और दीपक हुड्डा को ओपनिंग करने के लिए भेजा था। उसका रीजन मैं आपको बता दूं, जो आपके हार्दिक पांड्या कैप्टन है, उन्होंने मैच के बाद बताया कि ऋतुराज गायकवाड़ को काफ निकलता, मतलब उनको थोड़ी सी एक छोटी सी इंजरी थी और मेरे हिसाब से इतनी बड़ी इंजरी नहीं थी, बस थोड़ा सा प्लेयर की सेफ्टी को देखते हुए उन्होंने ओपनिंग करने नहीं भेजा क्योंकि कमजोर टीम है, हरा देंगे तो क्यों रिस्क लें ऋतुराज गायकवाड़ को भेजने का। बाकी ज्यादा कुछ सीरियस इंजरी नहीं है, तो मेरे हिसाब से इस मैच में ऋतुराज गायकवाड़ वापस खेलेंगे, और अगर नहीं खेलेंगे तो इनकी जगह पर या तो आपको वेंकटेश अय्यर खेलते हुए दिख सकते हैं एज एन ओपनर, और या फिर आपको खेलते हुए दिख सकते हैं राहुल त्रिपाठी। जो भी खेलेगा मैं Telegram पर बता दूंगा कि आपने किसको लेना है, कैप्टन किसको बनाना है, वाइस कैप्टन किसको बनाना है, बट मेरे हिसाब से ऋतुराज गायकवाड़ को खेलना चाहिए। ईशान किशन है, दीपक हुड्डा है, सूर्यकुमार यादव है, दिनेश कार्तिक है, हार्दिक पांड्या है, उसके बाद आपके अक्षर पटेल, भुवनेश्वर कुमार, उमरान मलिक, चहल और आवेश खान। लास्ट मैच में आपने देखा उमरान मलिक ने डेब्यू किया और एक ही ओवर बॉलिंग करने का चांस मिला, उसमें चौदह रन को पड़ गए। तो कुछ लोगों को डाउट होगा कि यार एक ही ओवर मिला है उसमें भी पिट गए तो शायद सेकंड मैच में नहीं खेलेंगे, बट ऐसा नहीं है। हार्दिक पांड्या ने साफ साफ बोल दिया था मैच के बाद कि उमरान मलिक का पहला मैच एक ओवर उनको मिला और एक ओवर में चौदह रन खर्च कर गए, तो इसका मतलब ये नहीं है कि बंदा सेकंड मैच नहीं खेलेगा, ठीक है। तो उमरान मलिक को एक बार फिर से इस मैच में चांस मिलेगा। और अगर हम बात करें इंडिया की तरफ से बॉलिंग की, देखो भाई आपके भुवनेश्वर कुमार पूरे चार करेंगे और उसके बाद आपके अक्षर पटेल के ओवर कट सकते हैं और आपके चहल पूरे ओवर करेंगे और आपके आवेश भी पूरे ओवर करेंगे। अब जो ओवर कटेंगे हार्दिक पांड्या के पास जो ओवर जाएंगे, हार्दिक पांड्या कैप्टन है तो 100% हार्दिक पांड्या इस मैच में भी दो से तीन ओवर बॉलिंग कराएंगे। और जो हार्दिक पांड्या के पास ओवर जाएंगे वो या तो अक्षर पटेल के ओवर जाएंगे या फिर आपके उमरान मलिक के भी जा सकते हैं, अगर उमरान मलिक को एक बार फिर से मार पड़ती है तो। ये चीज आप देख लीजिएगा। डेथ में आपके एक बार फिर से भुवनेश्वर कुमार और इनके साथ में आवेश खान डेथ में बॉलिंग करा सकते हैं। हालांकि लास्ट मैच में चहल ने ग्यारहवां ओवर डाला था। अब गाइस इस टीम में से हमारी फैंटेसी की टीम में किस किस प्लेयर को होना चाहिए, तो देखो भाई अगर इंडिया पहले बैटिंग कर रही है तो ऑब्वियस बात है इंडिया की जो टीम है पूरे बीस ओवर खेलने वाली है और बीस ओवर खेलेंगे तो विकेट भी गिरेंगे, तो आपके दिनेश कार्तिक, हार्दिक पांड्या तक बैटिंग आएगी। हार्दिक पांड्या को आप एक स्टेप मतलब एक बैटिंग ऑर्डर ऊपर कर लीजिएगा, हार्दिक पांड्या दिनेश कार्तिक से पहले आएंगे बैटिंग करने के लिए। तो ऐसे में आप क्या करोगे, जो ओपनर्स हैं आपने इनको तो लेना ही लेना, दीपक हुड्डा अच्छी बैटिंग कर रहे हैं और सूर्य कुमार यादव, अब थोड़ा सा यार यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाती है, अगर आप सूर्य कुमार यादव को लेते हो तो फिर चार बैट्समैन, ठीक है, अगर पहले बैटिंग इंडिया करती है तो और पांचवा आपका हार्दिक पांड्या। अब दो बॉलर, ऐसा तो नहीं है कि यार इंडिया बैटिंग करेगी तो आप बॉलर्स को छोड़ दोगे। अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगी 200 प्लस बनाएगी, 200 प्लस बनाएगी तो आयरलैंड की टीम को ऑल आउट होना है। अब ऑल आउट करने के लिए भी आपको बॉलर चाहिए, तो मैं आपको कहूंगा कि आप यहां से या तो आप सूर्य कुमार यादव को ड्रॉप करने का रिस्क ले लेना या तो आप दीपक हुड्डा को ड्रॉप करने का रिस्क ले लेना। दो ओपनर हार्दिक पांड्या और एक यहां से बैट्समैन, चार आप यहां से बैटिंग में से ले लीजिएगा और तीन आप बॉलर्स ले लीजिएगा। तीन में एक भुवनेश्वर कुमार हो जाते हैं, एक चहल हो जाते हैं और फिर आवेश, उमरान और आपके अक्षर, इनमें से कोई एक बॉलर जिसमें अच्छे होंगे आपके आवेश खान। तो इस तरीके से अपने टीम में सात इंडिया के प्लेयर रख लेना। अगर इंडिया बॉलिंग करता है पहले तो फिर यार वही आयरलैंड की टीम 100, 120, 125 तक बनाएगी, जिसको आपके टॉप ऑर्डर के तीन बैट्समैन चेज कर लेंगे। तो ऐसे में आप तीन बैट्समैन और तीन से चार बॉलर टीम में रख लीजिएगा, एक ऑलराउंडर रख लीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गई इंडिया की तरफ से आपकी प्लेयर जिनको आप अपनी स्मॉल लीग की टीम में रखने वाले हो। ग्रैंड लीग की टीम में आप अलग अलग एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, जैसे कि आप ऋतुराज गायकवाड़ या ईशान किशन में से किसी को ड्रॉप कर सकते हो। अब प्लेयर वाइज अगर हम परफॉर्मेंस देखें तो रिसेंट परफॉर्मेंस मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा इस मैच को ध्यान में रखते हुए आपको यहाँ पर प्लेयर वाइज परफॉर्मेंस दिखाऊंगा। आपके ईशान किशन ये पता नहीं कौन से नशे में आते हैं, आती बॉल को हिट करना स्टार्ट कर देते हैं। लास्ट में अच्छा चल रहा था, ऐसे ही आउट होकर चले गए, ठीक है। अच्छे फॉर्म में है और आयरलैंड के अगेंस्ट तो खासतौर पे अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं। उसके बाद ऋतुराज गायकवाड़ लास्ट मैच में खेले नहीं, हालांकि उनसे उम्मीदें थी और उम्मीद पे पूरा भी उतरते अगर बैटिंग करते तो। दीपक हुड्डा सैंतालीस रन बनाए, जैसा आईपीएल में इन्होंने छोड़ा था वहीं से स्टार्ट किया है, बहुत अच्छी फॉर्म में थे आईपीएल में और वैसा ही इन्होंने यहां भी परफॉर्मेंस किया है। एक बार फिर से वन डाउन आकर के वैसे परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल सकता है। सूर्य कुमार यादव बहुत खराब स्टार्ट रहा, पहली बॉल पे एलबीडब्ल्यू आउट होके चले गए, बट इस जीरो से आप इनकी परफॉर्मेंस को आंकना मत। मेरे हिसाब से अच्छे प्लेयर है और बैटिंग का चांस मिलेगा तो आपको अच्छे खासे पॉइंट देके जाएंगे। हार्दिक पांड्या बैट बॉल कहीं ना कहीं तो आपको पॉइंट देंगे, क्योंकि आयरलैंड के अगेंस्ट ही हमेशा वैसे ही करते आए हैं और आईपीएल में भी वैसे ही था, बॉलिंग कराएंगे बैटिंग करेंगे तो आपको पॉइंट देकर जाएंगे ही, और कैप्टन वाइस कैप्टन भी अच्छी चॉइस हो सकते हैं। अक्षर पटेल हालांकि सामने पूरी टीम राइट हैंड बैट्समैन की है और ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, बट चूंकि स्पिनर्स को उतनी ज्यादा हेल्प नहीं है तो इनको थोड़े से कम ओवर मिलेंगे, लेकिन अगर ओवर मिलते हैं तो ये आपको दो तीन विकेट लेके जा सकते हैं, तो ग्रैंड लीग के लिए अच्छे प्लेयर हो सकते हैं अक्षर पटेल। भुवनेश्वर कुमार अच्छे बॉल रहे हैं और लास्ट मैच में पहले ही ओवर एक विकेट लेके चले गए थे, मेडन भी डाल दिया था। उमरान मलिक उसके बाद लास्ट मैच में जीरो विकेट रहा, हालांकि ओवर एक ही मिला, बट ग्रैंड लीग के लिए अच्छे प्लेयर होंगे। चहल और आवेश खान, आप इन दोनों को स्मॉल लीग में रख लीजिएगा, खासतौर पर चहल जो कि तीन मैचों में सात विकेट इस टीम के अगेंस्ट ले चुके हैं। अब गाइस रवि बिश्नोई, संजू सैमसन, अर्शदीप सिंह, वेंकटेश अय्यर, हर्षल पटेल जो भी खेलेगा उसका स्क्रीनशॉट लेकर आप रख लो, बाद में देख लेना कि भाई इसको लेना है नहीं लेना है, बाकी मैं तो आपको गाइड कर ही दूंगा टेलीग्राम पर। अब गाइस बात करें यहाँ पर आयरलैंड की प्लेइंग इलेवन की, तो आयरलैंड की टीम में आप देखिए पॉल स्टर्लिंग, एंड्रू, उसके बाद गैरेथ डेलानी, हैरी टेक्टर है, लॉरेन टकर है, जॉर्ज डॉकरेल है, एंड्रू मैकब्राइन और क्रेग यंग, मार्क अदेर ऑलपर्ट और उसके बाद जोशुआ लिटिल। लास्ट मैच में भी मैंने आपको बोला था कि हैरी टेक्टर सबसे इंपॉर्टेंट बैट्समैन है पॉल स्टर्लिंग के बाद इस टीम में, वैसा ही उन्होंने परफॉर्मेंस भी किया। एंड्रयू इनके कैप्टन है, बट एंड्रयू के साथ एक प्रॉब्लम है कि ये टी ट्वेंटीज में उतना अच्छा नहीं खेलते हैं, ये वनडे में बहुत अच्छा खेल लेते हैं बट टी ट्वेंटीज में उतना अच्छा इनका परफॉर्मेंस रहता नहीं है। इनकी टी ट्वेंटीज के स्पेशलिस्ट है पॉल स्टर्लिंग जो कि टी ट्वेंटी लीग्स में अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके जाते हैं। गैरेथ डेलानी भी अच्छे हैं, लास्ट मैच में जल्दी आउट हो गए थे। हैरी टेक्टर अच्छे हैं। विकेट कीपिंग में लॉरेन टकर आप देख लीजिएगा। उसके बाद जॉर्ज डॉकरेल अच्छे ऑलराउंडर है बट बॉलिंग का उनको ज्यादा चांस मिलता नहीं है, बैटिंग तो ठीक ठाक आ जाती है। एंड्रयू मैकब्राइन ये भी राइट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग ऑलराउंडर हैं। उसके बाद क्रैग यंग क्रैग यंग इनके सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर्स में से हैं। मार्क अदीर, ये दो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं जो आपको बॉलिंग में पॉइंट देंगे और मार्क अदीर इवन बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं। उसके बाद कॉरन है और जोशुआ लिटिल है। जोशुआ लिटिल भी ठीक ठाक left arm fast medium bowler हैं। तो गाइस इस टीम में से आपके कौन कौन से प्लेयर हैं जो टीम में होने चाहिए? हमने यहाँ पे सिर्फ़ चार ही प्लेयर लेने हैं। अगर ये टीम पहले बैटिंग करेगी तो फिर हमने क्या करना है? पहले बैटिंग करेगी तो मतलब इंडिया की आराम से चेज कर लेगी। तो ऐसे में हमने कम से कम तीन बैट्समैन टीम में रखने हैं। इसमें से पॉल स्टर्लिंग हो सकते हैं, इसमें से आपके हैरी टेक्टर और इसके बाद लॉरेन टेकर, गैरेट डिलानी। जहाँ पर आपको Ishan Kishan wicket keeping option नहीं है, वहाँ पर आप लॉरेन टेकर को विकेट कीपिंग में ले लीजिएगा तो आपके तीन बैट्समैन हो जाएँगे। और जहाँ पर Ishan Kishan wicket keeping option में दे रखा है जिन फैंटेसी एप्लीकेशंस पे, तो आप वहाँ पर गैरेट डिलानी को ले लीजिएगा, तीन बैट्समैन आपके हो जाएँगे। उसके बाद चौथे प्लेयर के लिए आप मार्क अदेर या क्रैग यंग में से किसी के साथ जा सकते हो। ये चीज है। अगर ये टीम पहले बॉलिंग कराएगी, इंडिया पहले बैटिंग करती है, तो फिर आप इन दोनों बॉलर्स को लेकर के दो बैट्समैन ले लीजिएगा, इसमें आपके हैरी टेक्टर और आपके पॉल स्टर्लिंग या फिर एक विकेट कीपर को ले लीजिएगा, इनमें से किसी को ड्रॉप करके। तो ये हो गई आपके आयरलैंड की टीम में से आपके प्लेयर। अब अगर आप ग्रैंड लीग के लिए तो ग्रैंड लीग में आपके एंड्रयू ले सकते हो, ट्राई कर सकते हो, अच्छे प्लेयर है, वनडे में अच्छा करते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा अगर टाइम लेके बैटिंग करेंगे तो आपको पैंतीस चालीस बना के जा सकते हैं। उसके बाद जोशुआ लिटिल हैं और एंडी मैकब्राइन भी है। अब गाइस बात करें यहाँ पर प्लेयर वाइज परफॉर्मेंस की, तो पॉल स्टर्लिंग कुछ खास परफॉर्मेंस रहा रही है रिसेंट में। टी ट्वेंटी ब्लास्ट में आप देख सकते हो जीरो जीरो इन्होंने खाया है। एंड्रयू बॉल बॉल ब्राइन, इनका Ireland domestic T twenty league में एक मैच अच्छा रहा था, बाकी खराब। गैरेट डिलानी ठीक ठाक ये अभी डोमेस्टिक टी ट्वेंटी लीग खेल के आ रहे हैं। हैरी टेक्टर हमेशा की तरह परफॉर्मेंस किया, चौसठ बनाए। लॉरेन टकर ठीक ठाक इनका रहा लास्ट मैच, और जॉर्ज डॉकरेल इनका कुछ खास अभी तक रहा नहीं है। डोमेस्टिक में भी ये जीरो जीरो विकेट लेके निकले हैं। अब गाइस आगे हम बात करें आपके मैकब्राइन, मैकब्राइन का आप देख सकते हो इनका performance domestic T twenty league में एवरेज रहा था। क्रैग यंग ये डोमेस्टिक टी ट्वेंटी लीग में अच्छा कर रहे थे, ये ओमान के अगेंस्ट अच्छा कर रहे थे, इंडिया के अगेंस्ट अच्छा कर रहे हैं, इसलिए बोल रहा हूँ कि आपके क्रैग यंग इंपॉर्टेंट प्लेयर है। उसके बाद मार्क अदीर ये भी एक इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है। उसके बाद कोरेन है और जोशुआ लिटिल है। तो ये हो गए आपके आयरलैंड के प्लेयर। आयरलैंड के प्लेयर में आप देखोगे मार्क अदीर का इस ग्राउंड पर रिकॉर्ड काफी अच्छा रहा है। अब गाइस आगे देखिए बैरी मैकार्थी, कर्टिस कैम्फर, ये दोनों इंपॉर्टेंट, खासतौर पे कर्टिस कैम्फर इंपॉर्टेंट प्लेयर है। लास्ट मैच नहीं खेला, बट अगर इस मैच में खेलते हैं तो याद रखना इसको हमने कंपलसरी टीम में रखना है। अगर कर्टिस कैम्फर खेलते हैं तो इस चीज को ध्यान में रखना। और इनका डोमेस्टिक टी ट्वेंटी लीग में भी परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा है। अब गाइस आगे आपका सेकंड गिव क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन मैंने आपसे ईशान किशन के बारे में पूछा था। सेकंड क्वेश्चन है कि इस मैच में मैन ऑफ द मैच कौन होगा, अंदाजा लगाओ यार कौन हो सकता है, ठीक है। अब आगे हम देख लेते हैं आपके यहाँ पर जो इस वक्त मैंने माइलेज सर्कल की टीम बनाई हुई है। विकेट कीपिंग माइलेज सर्कल पे आपको ईशान किशन ऑप्शन में है तो मैंने ईशान किशन को लिया हुआ है। बैटिंग में मैंने ऋतुराज गायकवाड़, पॉल स्टर्लिंग और हैरी टेक्टर को लिया हुआ है।
एक ही इंडिया का बैट्समैन लिया ऋतुराज गायकवाड़। ऑलराउंडर मैंने हार्दिक पांड्या, दीपक हुड्डा, ये माइलन सर्कल की टीम है और आपके गैरेट डिलानी को लिया हुआ है। आप गैरेट डिलानी की जगह पर चाहो तो क्रैग यंग को ले सकते हो। अगर आयरलैंड पहले बॉलिंग कराएगा तो मैं गैरेट की जगह पर क्रैग यंग को ही लूंगा। बॉलिंग में आप देखिए चहल है, आवेश खान है, भुवनेश्वर है और मार्कदेन है। तो ये मेरी टीम है। अब ये टीम मैंने ऐसे बनाई है कि अगर इंडिया पहले बॉलिंग कराता है, अगर इंडिया पहले बॉलिंग कराएगा तो मेरी ये टीम रहेगी। अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगा तो इसमें मैं गैरेट डिलानी की जगह पर क्रैग यंग के साथ चला जाऊंगा। बाकी अगर कुछ चेंजेस होते हैं, जैसे ऋतुराज गायकवाड़ नहीं खेलते हैं या फिर कुर्टिस कैम्फर टीम में आ जाते हैं, तो उसके हिसाब से फिर Telegram पर टॉस के बाद मेरी टीम में चेंज होने वाले हैं। तो इसलिए बोल रहा हूं, अगर आपने Telegram ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाओ डिस्क्रिप्शन में जाकर Telegram Channel ज्वाइन कर लो। एकदम फ्री में वहां पर टीम मिल रही है, फ्री में गिव अवेज भी मिल रहे हैं। और भाई अगर आपको 1500 का फ्री बोनस चाहिए, पहले डिपॉजिट पे 20% एक्स्ट्रा कैश चाहिए और इस मैच में करोड़पति बनने का चांस आपको चाहिए तो भाई जाओ डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में लिंक से जाकर माइलेज सर्कल ऐप डाउनलोड कर लो। तो चलिए मिलते हैं फिर Telegram पर। Best of luck.